हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सब लोग बहुत बढ़िया होंगे। तो आज हम कक्षा छः सुगम भारती पाठ है हमारा बाईस और पाठ का नाम है Bodh kathayen. इस पाठ के लेखक हैं बृजमोहन और इस लेसन के कुछ क्वेश्चन आंसर सॉल्व करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। हम वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो पहला प्रश्न है हमारा, प्रश्न एक, सही जोड़ी बनाएँ। तो पहला है प्रौढ़ महिला, तो इसका होगा कर्तव्य पालन, गवाही पुलिस चौकी, रामदयाल डाकिया और सादा जीवन उच्च विचार। और अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर खा, दिए गए शब्दों में उपयुक्त शब्द चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। जैसे पहला है, महिला ने एक युवक को खालिस्तान अवस्था में देखा, तो अचेत अवस्था में देखा। और दूसरा है, रामदयाल ने बड़े बेटे को खालिस्तान बना दिया, तो इंजीनियर बना दिया। और तीसरा है, बड़ा बेटा अब तक खालिस्तान समझ चुका था, तो सच्चाई। और चौथा है, सादा जीवन उच्च विचार को खालिस्तान में रखो, तो ध्यान में। और अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर दो, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में दीजिए। तो पहला है, दुर्घटना के बाद लोग क्यों डर रहे थे? तो इसका उत्तर होगा, दुर्घटना के बाद लोग कोर्ट कचहरी के झंझट में पड़ने से डर रहे थे। और अगला प्रश्न है खा, विद्यार्थी युवक के सिर पर पट्टी क्यों नहीं बांध सका? तो इसका उत्तर होगा, विद्यार्थी का रूमाल छोटा पड़ गया इसलिए वह युवक के सिर पर पट्टी नहीं बांध सका। और अगला प्रश्न है प्रश्न गा, महिला के परिवार की आंखों में आंसू क्यों आ आ गए? तो इसका उत्तर होगा, तो इसका उत्तर है, दुर्घटना का विवरण सुनकर महिला के परिवार के आंसू आ गए। और अगला है, रामदयाल ने अपने बच्चे को क्या वायदा किया? तो इसका उत्तर होगा, तो रामदयाल ने अपने बच्चे से उन्हें खूब पढ़ाने का वादा किया। और अगला है, पिता ने अपने बच्चे को क्या सीख दी? तो इसका उत्तर होगा, पिता ने अपने बच्चे को सिखाया कि सादा जीवन उच्च विचार की भावना ध्यान में रखो और कमर कसकर रखो तो सफलता अवश्य मिलेगी। और अगला है प्रश्न नंबर तीन, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर तीन से पाँच वाक्यों में दीजिए। जैसे पहला है, महिला के घर में तूफान क्यों आ गया? तो इसका उत्तर होगा, महिला फटी हुई साड़ी में घर पहुँची, उसके घर वाले उस इसकी वजह नहीं जानते थे। यही कारण था कि सब घबरा गए और ऐसा लगा जैसे तूफान आ गया हो। और अगला है, प्रौढ़ महिला के बेटे ने सिर क्यों झुका लिया? तो इसका उत्तर होगा, प्रौढ़ महिला के बेटे को जब पता चला कि उसकी माँ ने एक युवक की जान बचाने के लिए अपनी साड़ी फाड़ कर दे दी, ऐसा उसने इसलिए किया ताकि कभी उसके बेटे की मदद के लिए भी कोई आगे आएगा। यह सुनकर बेटे ने सिर झुका लिया। और अगला है, रामदयाल के सुखी परिवार को देखकर लोगों को आश्चर्य क्यों हुआ? तो इसका उत्तर होगा, रामदयाल के सुखी परिवार को देखकर लोगों को आश्चर्य इसलिए हुआ क्योंकि इतने सीमित आमदनी में भी उसने अपने बच्चों को डॉक्टर इंजीनियर बना लिया था। आजकल की महँगाई में सीमित आय के व्यक्ति के लिए यह संभव नहीं है। यही वजह था कि सभी आश्चर्यचकित थे। और अगला है, सादा जीवन उच्च विचार से क्या आशय है? तो इसका उत्तर होगा, सादा जीवन उच्च विचार का आशय है कि जीवन शैली सादगीपूर्ण हो परंतु विचारों में उच्चता अपनी रहे। मौज मस्ती के नाम पर फिजूल खर्ची से बचा जाए और जीवन का जो उच्चतम लक्ष्य है उसे पाने के लिए प्रयास प्रयासरत रह रहा जाए। और अगला प्रश्न है, परिवार को खुशहाल बनाने के लिए रामदयाल ने क्या किया? तो इसका उत्तर होगा, परिवार को खुशहाल बनाने के लिए रामदयाल ने सादगीपूर्ण जीवन को अपनाया, फिजूल खर्ची करने से खुद को रोका, बच्चों को उच्च शिक्षा प्रदान की और उसके उज्जवल भविष्य का निर्माण किया। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर चार, निम्नलिखित शब्दों का शुद्ध उच्चारण कीजिए। तो प्रौढ़, बेहोश, विद्यार्थी, कर्तव्य, आवाज, व्यक्ति। और अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर पाँच, निम्नलिखित शब्दों की वर्तनी शुद्ध कीजिए। तो रूमाल, झंझट, दुर्घटना, पत्नी, अंगुली, लड़कियाँ, खर्च। अगला है, निम्नलिखित मुहावरों और उनके अर्थ एक साथ दिए गए हैं, उन्हें अलग अलग कीजिए। जैसे दांतों तले उंगली दबाना, बेकार घूमना, मारे मारे फिरना, आश्चर्य करना, ठान लेना, कमर कसना, उधार लेना। तो इसमें मुहावरे और अर्थ एक साथ दिए गए हैं तो उन्हें अलग करना। जैसे दांतों तले उंगली दबाना तो आश्चर्य करना, मारे मारे फिरना तो बेकार घूमना, कमर कसना तो ठान लेना और कर्ज में डूबना तो उधार लेना। और अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर सात, दिए गए शब्दों के पर्यायवाची वर्ग पहेली में दिए गए हैं। शब्दों के आगे उनके सही पर्यायवाची छांटकर लिखिए। जैसे घर का पर्यायवाची गृह, माँ का माता, बेटा का पुत्र, महिला का औरत, चिराग का दीप। और अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर आठ, निम्नलिखित शब्द समूह में से विशेषण और विशेष शब्द छांटकर लिखिए। तो जैसे एक ट्रक, तेज रफ्तार, पूर्ण महिला, सादा जीवन, जादुई चिराग। तो इसमें से विशेष और विशेष शब्द छांट कर लिखना। तो इसमें विशेषण शब्द है एक तेज, प्रौढ़, सादा, जादुई, तीन, बड़ी, अचेत। और विशेष शब्द है ट्रक, रफ्तार, महिला, जीवन, चिराग, बच्चे, इच्छा, अवस्था। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर नौ, में से की, द्वारा, को, पर, का, ने कारकों का उपयुक्त स्थान पर प्रयोग कर सही कहानी पूरी कीजिए। मतलब इन सभी का प्रयोग करके कहानी को सही करना है। जैसे बहुत समय के पहले की बात है, एक गाँव में दयावती नाम की एक स्त्री रहती थी। वह बहुत बूढ़ी थी। उसके परिवार में और कोई नहीं था। दयावती गाँव से निकलने वाली राहगीरों को भोजन कराती थी। राहगीर प्यार से जो कुछ देते जाते उसी से अपना खर्च चलाती थी। गाँव वाले भी उसका पूरा ध्यान रखते थे। दयावती द्वारा किया गया उपकार वे नहीं भूलते थे। एक बार घर में चोर घुस आए। उन्होंने घर का कोना कोना छान मारा पर उन्हें कुछ नहीं मिला। चोर ने भागने में ही अपनी भलाई समझी।
तो I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो, और अगर आप लोग नए हों तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।